नमस्ते दोस्तों, आज मैंने एक बिल्कुल ही अलग तरह का विषय चुना है आपसे बात करने के लिए। आपने देखा होगा आजकल ओपीडी प्रिस्क्रिप्शंस जो हम लोग बनाते हैं उसमें हम एक शब्द यूज़ करते हैं, comprehensive Lifestyle changes. अचानक ये क्या हुआ कि ये डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शंस पर आ गया? ये तो आएगा ही और बढ़ेगा ही, क्योंकि अब डॉक्टर्स के लिए ये चैलेंज होता जा रहा है कि कैसे सामने बैठे पेशेंट को कन्विंस करे कि तुम्हें दवाई की नहीं, सुधार की ज़रूरत है। अब comprehensive Lifestyle changes में हम क्या कन्वे करना चाहते हैं, वो पॉइंट्स जो आप सोचते हैं कि इम्पोर्टेंस के नहीं हैं, जैसे कि regularity of the routine of the day, like आप कितने बजे खाना खाते हैं, आप कितने बजे उठते हैं, आप कितने बजे सोते हैं, आपकी रूटीन क्या है, ये एक नियमित होना चाहिए। याद करिए अपने स्कूल का टाइम टेबल, कुछ वैसा ही, थोड़ा बहुत आधा घंटा आगे पीछे चलता है, लेकिन घंटों आगे पीछे नहीं। दिन को रात बनाने की कोशिश और रात को दिन बनाने की कोशिश ना करें। अपने बॉडी रिदम को, अपने ब्रेन को रिदमिक रूप से, नेचुरल तरीके से काम करने दें। फिर आती है बात sleep hygiene की। वाटर हाइजीन सुना है, फूड हाइजीन सुना है, आज sleep hygiene भी सुन लीजिए। sleep hygiene का मतलब है कि जब आप सोना, सोने वाले हैं, आप सोना चाहते हैं, तो उससे करीब एक घंटे पहले से आपकी सारी स्क्रीन्स ऑफ होना चाहिए। आपकी आँख स्क्रीन पर नहीं होनी चाहिए। अपने ब्रेन को आप रिलैक्स करेंगी और जो कुछ आप सोने से पहले स्क्रीन पर देखते हैं वो सूदिंग एंड पॉजिटिव होना चाहिए, तभी आपका ब्रेन रिलैक्स रहेगा और आपको एक अच्छी नींद आएगी। अच्छी नींद, अच्छा ब्रेन रिलैक्सेशन मतलब एक coordinated good team work of all brain centres. फिर अब बात करते हैं हम खाने पीने की। आप जो भी खाते हैं या जो भी आप पीते हैं उसमें भी आपको एक बैलेंसिंग और हाइजीन रखना पड़ेगा। आप रोज़ क्या खाते हैं वो तय होना चाहिए और मेरे ख्याल में Monday to Saturday on average same होना चाहिए। एक चीट डे कर लीजिए अपना, संडे कर लीजिए, उस दिन आप वो करिए जो आपका मन कहता है, बाकी छः दिन वो करिए जो आपका दिमाग कहता है। फिर देखिए आपको डॉक्टर की ज़रूरत पड़ती है या नहीं, ये हम अगली बार जब मिलेंगे तब बताइएगा। Thank you.